हेलो दोस्तों, welcome back Gusain vlogs. तो कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग स्वस्थ मस्त व्यस्त होंगे और मैं भी अपने काम में व्यस्त हूँ। सुबह का टाइम है और मैं बच्चों की ब्रेकफास्ट की तैयारी कर रही हूँ। ये वाला जो वीडियो है मैंने काफ़ी दिन से शूट करके रखा हुआ था, बट ना टाइम नहीं मिल पा रहा था और गर्मी की वजह से ना मन भी नहीं कर रहा था कुछ ब्लॉग में एडिट वगैरह करने का। ये ब्लॉग ऐसे ही पड़ा हुआ था बना के, तो मैंने सोचा क्यों ना आज आपके साथ शेयर किया जाए। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ नाश्ते में चटपटे चने, जैसे कि आप देख ही रहे होंगे। मैंने इनको अच्छे से बॉयल कर लिया है और बॉयल करने के बाद मैंने ना इनका पानी अलग से निकाल लिया है और एक बाउल में, कटोरे में या इस फ्राई पैन में मैंने अलग से रख दिया है। उसके बाद मैंने प्याज, हरी मिर्ची, टमाटर वगैरह काट के सब कढ़ाई में अच्छे से इनको भून लिया है। उसके बाद मैं मुझे बनाना था बच्चों के लिए कोल्ड कॉफ़ी। सुबह सुबह का टाइम है तो बच्चे ना कुछ ऐसा कुछ खा के भी नहीं जाते हैं और ना ही मन करता है उनका, जैसे हमारा नहीं करता। तो मैं उनके लिए कोल्ड कॉफ़ी बना रही हूँ, रिशु को बहुत पसंद है, तो ये मैंने इनके लिए बनाई कोल्ड कॉफ़ी और दोनों ने इंजॉय से पिया। उसके बाद फिर मैं लग गई अपने किचन के काम में और मैंने कहा तुम इसको पियो, फिर मैं फटाफट से बना देती हूँ चने। और हमारे चटपटे चने भी अभी रेडी हो चुके थे। तो आप बताइए आपको कैसे लग रहे हैं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और पीहू को भी ये बहुत ज़्यादा पसंद है और रिशु भी काफ़ी दिन से बोल रहा था, तो मैंने सोचा चलो बना ही लेती हूँ आज। फिर मुझे बनाने थे अब पीहू के बाल, तो दो चोटी बनानी थी, तो मैंने पीहू के फटाफट से बाल बनाए ऑयलिंग करके, क्योंकि पीहू के बाल में ना बहुत ज़्यादा टाइम लगता है और मोटे हैं ना तो वो खुद से नहीं बना पाती। हाँ घर में तो बना भी लेती है। तो मैं बोलती हूँ पीहू दो चोटी बना दी, तो पीहू ने कहा नहीं मम्मा आज मुझे एक ही बनानी है। तो मैंने कहा चलो ठीक है एक ही चोटी बना लो। तो फिर एक चोटी मैंने इसकी बनाई और पीहू देख रही थी कि मम्मा मेरे को मेरे लिए ब्रेकफास्ट में क्या रखने वाली है। तो मैं सोच रही थी, मैंने मैंने उसको बोला था ना मजाक में कि मैं उसको ये नहीं दूंगी कुछ और दूंगी, तो उसको ऐसा लग रहा था कि पता नहीं क्या देगी मम्मा। तो उन्हें मैंने वही चटपटे चने ही बनाए थे, तो मैंने जस्ट उनके टिफ़िन में सब ये डाल दिया, नींबू वगैरह निचोड़ के डाला ताकि बच्चों को खट्टा मीठा लगे। और नींबू के थोड़े से बीज आ गए थे ना, तो मैंने उनको साइड से साइड में निकाल लिया था। अब मैंने रिशु के लिए भी रखा टिफ़िन, और आजकल इनके एग्ज़ाम टाइम थे ना तो मैंने इनको छोटा ही टिफ़िन दिया, नहीं तो मैं इनको इतना शॉर्ट वाला टिफ़िन नहीं देती, आपको पता ही है। तो फॉइल पेपर में इसको, इसके जो बॉक्स होता है ना उसमें से ही निकल जाता है ऑयल ऑयल हल्का सा, इसलिए मैंने फॉइल पेपर लगाया और इनके नैपकिन नैपकिन भी दे दिया साथ ही हाथ पोंछने के लिए कि ये देखो इस तरीके से मैंने ये लगा दिया। तो सच में सुबह सुबह के टाइम के लिए ना कुछ समझ ही नहीं आता कि बच्चों को क्या दें क्या ना दें। आपको भी ऐसा लगता होगा ना, सच में बहुत सोचना पड़ता है इनके ब्रेकफास्ट के लिए, इसलिए कुछ चटपटी और डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें ही देने को होता है। तो मैंने पीहू का, पीहू ने अपना बैग तो रेडी कर ही लिया था साथ ही, और ना बाकी दिन तो पीहू ब्रेकफास्ट बिल्कुल नहीं करके जाती। आज कॉफ़ी भी पी थोड़ी सी और थोड़े से चने भी लिए, क्योंकि आज कुछ स्पेशल बना हुआ था, होता ही है बच्चों को। फिर मैंने स्टोर खोला और उसके बाद इनकी साइकिल वाइकिल निकाली और साइकिलिंग मैंने साइकिल इनकी दोनों की साफ़ कर दी, रिशु की भी और पीहू की, क्योंकि डस्ट वगैरह मिट्टी वगैरह लगी होती है ना, तो ये बच्चे लोग साफ़ करते नहीं हैं। तो हवा तो शाम को ही भर ली थी इसमें। फिर रिशु का फ्रेंड भी आ गया था, रोहित और पीहू चली अपने इस साइड से और रोहित और रिशु भी चले उस तरफ को।
और ये मैं पीहू को बाई कर रही थी और कुछ बच्चे यहाँ पे ग्राउंड में खेल रहे थे जिनकी छुट्टियाँ थी या इनके एग्ज़ाम्स वाले दिन जो एक दिन के बीच में छुट्टियाँ होती है ना एग्ज़ाम में तो वही। तो फिर मैं आ गई अंदर और मैं लग पड़ी अपने घर में, घर के कामों में। ये देख सकते हैं कैसे बिखरा पड़ा है सारा घर। सुबह सुबह का टाइम होता ही है, आप लोगों का भी होता ही होगा। ये बर्तन वगैरह पड़े हैं तो मैं इन बर्तनों को पहले धो लेती हूँ अच्छे से ताकि थोड़ा सा काम तो हल्का हो पाए। सुबह का काम तो सबसे ज़्यादा काम होता है, दोपहर में इतना नहीं होता है, कम होता है क्योंकि झाड़ू पोछा का काम इतना नहीं होता, हल्का झाड़ू वाड़ू कर लेते हैं मगर बट इतना नहीं होता, इसलिए मॉर्निंग का काम सबसे ज़्यादा होता है।
हेलो आंटी, आज तो आपने चटपटे चने बनाए हैं तो आंटी मुझे मत भूल जाना, मैं आ गया हूँ मिंकू, काफ़ी दिन से आप मुझे खाने में कुछ बुला ही नहीं रही है, कुछ दे ही नहीं रही है।
ओहो मेरा प्यारा मिंकू, मैं तुम्हें ना आज याद कर ही रही थी, अच्छा हुआ तुम आ गए। हाँ चलो आ गए हो तो ठीक है, मैं बर्तन धो लेती हूँ, तुम मेरी थोड़ी सी हेल्प करवाओगे ना बेटा, फिर मैं ना बर्तन धोने के बाद तुम्हें ना दे दूँगी चने, ठीक है? चलो हम दोनों साथ में बैठ के खाएँगे फिर। ओ क्यूट सा मेरा प्यारा सा मिंकू।
नहीं आंटी, मुझे पता है आप मुझे याद नहीं कर रही थी, वो तो मैं ही आ गया एकदम से खुशबू को ले लेके बाहर से।
अरे नहीं रे मेरे प्यारे मिंकू, तुम ऐसा क्यों बोल रहे हो आंटी को, तुम इतना ऐसे समझते हो क्या आंटी को? बेटा जब भी मैं कोई चटपटी टिश्यू पीयू के लिए कोई चीज़ या स्पेशल बनाती हूँ ना तो मैं तुमको ज़रूर याद करती हूँ। चलो तुम रहो घर में, मैं दूध लेकर के आती हूँ। दूध लेकर के आने के बाद मैंने ये दूध वाले जो पतीला खाली नहीं था छोटा वाला, तो दूध आजकल हमारा कम ही आ रहा है क्योंकि गर्मी के कारण गाय भी दूध कम ही दे रही है, बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है। तो मैंने पतीले को धोना था क्योंकि दूध एक ही लीटर था, तो मैंने इस पतीले को धो दिया। क्या फ़ायदा इतने बड़े पतीले में, दो लीटर वाले में एक लीटर दूध डालती। तो मैंने इस पतीले को अच्छे से धोया और उसके बाद मलाई को भी रख दिया साइड में। फिर दूध को छन्नी से छान लिया अच्छे से, आप भी छानते होंगे जैसा कि। तो छानने के बाद मैंने दूध गर्म किया और उसके बाद मैं काफ़ी थक गई थी, तो मैंने बनाया मिंकू के लिए और अपने लिए रूह अफ़ज़ा, जो कि हमारी गर्मियों की जान है भाई, जान है सच में। पता नहीं आप लोगों को कैसा लगता होगा, मीठा बहुत ज़्यादा होता है बट मुझे तो बहुत पसंद है। ठंडे ठंडे पानी में ना रूह अफ़ज़ा बनाना मीठा मीठा तो मुझे बहुत पसंद है सच्ची में। आप भी ज़रूर बताइएगा कि आपको रूह अफ़ज़ा कैसा लगता है। पहले मुझे ना रूह अफ़ज़ा बिल्कुल पसंद नहीं आता था, अब मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए मैंने भी दो ग्लास बना लिए हैं, मिंकू को मैंने दे दिया था और मैं चली गुसाई जी को रूह अफ़ज़ा देने। तो उनको उठाया, ये भी उठ नहीं रहे थे, फिर मैंने इनको उठाया, बोला आप भी पियो और मैं भी पीती हूँ। तो हम दोनों ने रूह अफ़ज़ा पिया। रूह अफ़ज़ा पीने के बाद थोड़ी सी गुसाई जी के अंदर एनर्जी आ गई थी उठने वाली, <laughs> सुबह सुबह वाली, जैसे कि आप सोच समझ ही रहे होंगे। फिर थोड़ा सा और बचा था तो मैंने पी लिया। आपको तो पता है ना मैं ऐसी चीज़ें खाने पीने में बहुत इंटरेस्ट रखती हूँ। तो फिर ये बच गया था एक और गिलास और ये मैंने रख दिया फ्रिज में। और फिर लग गई मैं अपने झाड़ू पोछा में और ये सारी जो चीज़ें बिखरी पड़ी थी ना, इनको अपने सही तरीके से सही जगह में रखने में।
और इस बार पता नहीं क्या हो रहा है, भगवान क्या कर रहा है, मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा। इतनी ज़्यादा गर्मी, इतनी ज़्यादा गर्मी की बस क्या ही बोले, चिपचिपी वाली जो बरसात में गर्मी होती है ना वही। और फिर मैं झाड़ू मारने लगी ऐसे लेट लेके, लेट के। ऐसा आप भी करते हैं क्या? करते तो होंगे जो लोग बैठ के नीचे से घुस घुस के, घुस घुस के झाड़ू लगाते हैं तो ऐसा ही करना होता है, नहीं तो लगता नहीं है। फिर मैंने झाड़ू लगाने के बाद अच्छे से लगाया पोछा, और पोछा ना एक दो बार तो रगड़ रगड़ के लगाती हूँ हफ़्ते में, और तीन चार दिन शॉर्टकट लगा देती हूँ, क्योंकि होता है ना डस्ट बहुत ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि बारिश नहीं हो रही है। अगर बारिश होती ना तो डस्ट थोड़ा सा कम होती, बारिश नहीं हो रही तो धूल बहुत ज़्यादा हो रही है। और हफ़्ते में एक बार तो मैं नमक का पोछा भी लगा ही देती हूँ। फिर आ गई थी मेरे प्यारे से किचन की बारी, और मैंने इधर भी अच्छे से पोछा लगाया जैसे कि आप देख ही रहे हो। और धूप इतनी तेज़ आ गई थी ना सुबह ही कि बस क्या ही बोले, दिमाग ना ऐसा घूम रहा था, चकरा रहा था, मतलब घूम नहीं रहा था, चकरा रहा था। उसके बाद अब मैंने फिर बना ली, गुसाई जी को जाना था तो मैंने रोटी बनानी थी पहले फटाफट से, तो मैंने हाथ वाथ धो करके अच्छे से आटा वाटा गूँथा, फिर मैंने रोटी बनाई और चने को, चटपटे चनों को फिर से गर्म किया अच्छे से, और चाय रख दी, और इधर चाय के लिए रख दिया पानी, और इधर बना रही हूँ मैं रोटी। तो फटाफट से रोटी बना लेती हूँ। अब आप बताइएगा कि चने को देखकर आपके मुंह में पानी आ रहा है नहीं आ रहा है। आपका भी मन कर रहा होगा कि कल तो मैं भी ज़रूर बनाऊंगी।
ओहो आंटी वाह, रोटी भी बना रहे हो आप। आंटी मुझे रोटी भी खानी है इसके साथ। सच में आंटी आज मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, आज ना मुझे बहुत ज़्यादा भूख लग रही है, बहुत ही ज़्यादा।
हाँ हाँ मिंकू कोई बात नहीं, मैं बना तो रही हूँ रोटी, तो तुम्हारे लिए भी बना दूँगी, इसमें क्या है। चलो आ जाओ तुम भी खा के जाओ। हाँ मिंकू भी आज ना हमारे दिन में, हमारे घर में ना काफ़ी दिनों बाद आया है। चलो मिंकू तुम चाय भी पियोगे क्या?
हाँ आंटी, मैंने आपको कहा तो मैं चाय भी पीऊंगा आंटी, चाय चना एंड रोटी मुझे ना बहुत पसंद है आंटी।
अच्छा ठीक है मिंकू, चलो तुम बैठो, मैं अंकल को देती हूँ, फिर तुम और मैं एक साथ खाएंगे, ठीक है। तो अब हमारा ये ब्रेकफास्ट भी बन गया था। पराठे मैंने थोड़ा सा घी वाले बनाए थे और इधर रखा था दूध, तो मैंने दूध को भी रख दिया था गर्म करने ताकि साथ साथ दूध भी गर्म हो जाए। चाय में भी डाल दिया था दूध और गुसाई जी को दे दिया था ब्रेकफास्ट। तो गुसाई जी को जाना था ऑफिस और उनके लिए लेट हो रहा था, तो ये कभी भी दो से ज़्यादा तो खा ही नहीं सकते, आपको पता ही है। तो उसके बाद मैंने ना अपने लिए भी बना के रख दिया और मैं तो आराम से नहा धो के खाऊंगी भाई, इतनी गर्मी में खाए भी कौन। तो गुसाई जी को थोड़ा लेट हो रहा था इसलिए मैंने जल्दी से बना दिया। यहाँ पे फिर से बर्तन हो गए थे, आपको पता ही है बर्तन तो हमारे छोटे छोटे बार बार होते हैं। फिर ये तवा भी आज एक दो दिन हो गए थे नींद वॉश किया था, तो फिर मैंने आज वॉश कर दिया इसको। अच्छे से हो ही जाता है ना, जब ऐसे ऑयल वाली चीज़ें बनाओ ना तवे में तो वो थोड़ा सा गंदा सा भी दिखता है, तो फिर मैंने उसको भी साफ़ कर लिया था अच्छे से। तो अब मैं प्लेट रेडी कर रही हूँ मिंकू के लिए, क्योंकि मिंकू को भी बेसब्री से इंतज़ार है चटपटे ब्रेकफास्ट का। और इसके बाद ब्रेकफास्ट करने के बाद मुझे और पीहू भी स्कूल से आ गई थी जल्दी से, आजकल एग्ज़ाम चल रहे हैं ना, तो इसके बाद हम चलते हैं मार्केट। फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye.